सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की अपनी इस बेहतरीन वीडियो को। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बता रहा है कि इस समस्या से निपटने के लिए हमें एक टीम के जैसे काम करना होगा। यानी इनके आगे कोई समस्या है और ये एक टीम में काम करते हैं, तो बता रहा है कि we have to work as a team to overcome this problem. We have to work as a team, हमें टीम के जैसे काम करना होगा टू ओवरकम दिस प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम से उभरने के लिए या इससे निपटने के लिए। इसके लिए हम बोलेंगे ओवरकम का। और भी कुछ वर्ड का यूज़ होगा जो हम आगे देखेंगे। यहाँ पर कह रहा है कि we have to work as a team to overcome this problem, इस प्रॉब्लम से उभरने के लिए, इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए हमें टीम की तरह काम करना होगा। Work as a team. Together यानी साथ मिलकर, we can overcome any challenge that comes our way. यहाँ बता रहा है कि हम साथ मिलकर अपने रास्ते में आने वाले किसी भी चुनौती से निपट सकते हैं। Together we can overcome any challenge that comes our way. Together we can overcome any challenge that comes our way. साथ मिलकर कोई भी चैलेंज हमारे रास्ते में आएगा हम उससे निपट सकते हैं। हालांकि हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है, हमें आज से ही काम शुरू करना होगा। Although we don't have much time, we need to start working from today itself. Today itself मतलब आज ही से ही शुरू करना होगा हमें। Although we don't have much time, हालांकि हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है। Although we don't have much time, we need to start working from today itself. हमें आज से ही काम करना शुरू करना होगा। मैं योगा करके तनाव से निपटती हूँ। अब देखो निपटना, इसके लिए हम ओवरकम का तो यूज़ करते करते हैं, हम कोप विद का भी करते हैं। कोप विद तो बता रही कि I cope with stress by practicing yoga. I cope with stress by practicing yoga, यानी मैं योगा करके तनाव से निपटती हूँ। I cope with stress by practicing yoga. जब कभी मैं तनाव में होती हूँ तो योगा करती हूँ। Whenever I am stressed I do yoga. Whenever I am stressed I do yoga, यानी जब भी मैं तनाव में होती हूँ तो योगा करती हूँ। मैं तनाव से निपटने के लिए योगा नहीं करता बल्कि गाना सुनती हूँ। यहाँ पर ये बता रही है कि I don't practice yoga to deal with stress. Deal with का भी हम यूज़ करते हैं कि I don't practice yoga to deal with stress. ये लड़का कह रहा है कि मैं स्ट्रेस से डील करने के लिए योगा नहीं करता तुम्हारी तरह। I don't practice yoga to deal with stress, instead बजाय योगा के आई लिसन टू म्यूजिक, मैं तो गाने सुनता हूँ। मैं तनाव से निपटने के लिए योगा नहीं करता बल्कि गाने सुनता हूँ। I don't practice yoga to deal with stress, instead I listen to music. वो संगीत सुनकर तनाव से निपटती है। यहाँ पर ये बता रहा है कि she copes with stress by listening to music. She copes with stress by listening to music, यानी वो म्यूजिक सुनकर तनाव से निपटती है। She copes with stress by listening to music.
जो काम तुमने मुझे सौंपा था मैंने वो कर दिया। यहाँ पर इसे किसी ने कोई काम सौंपा था तो कह रहे कह रही है कि जो काम तुमने मुझे सौंपा था मैंने वो कर दिया। इंग्लिश में बोलेंगे I have completed the task you assigned to me. Assign जो तुमने मुझे असाइन किया था। वैसे काम सौंपने के लिए हम एक वर्ड का और यूज़ करते हैं डेलीगेट का, तो जो हमने पहले वीडियो में देखा था। तो यहाँ पर बताया कि I have completed the task you assign to me, जो काम तुमने मुझे असाइन किया था वो मैंने कर दिया। ऐसे बोल सकते हैं कि I have carried out the task you passed on to me. I have carried out the task, यानी जो टास्क तुमने मुझे दिया था मैंने वो कैरी आउट कर दिया, यानी उसे कर दिया। I have carried out the task you passed on to me, जो तुमने मुझे पास ऑन किया था यानी मुझे दिया था। जो काम तुमने मुझे सौंपा था वो कर दिया। इसको कहने का सबसे आसान तरीका होगा the work you gave me has been done. The work you gave me has been done, यानी जो काम तुमने मुझे दिया था वो हो गया। The work you gave me has been done. तो यहाँ पर हमने तीन तरीके देखे एक ही बात को कहने के। अगर हम ये बात समझ जाएँ तो इंग्लिश हमारी, मतलब अगर एक ही चीज़ को बोलने के अलग अलग तरीके हमें पता चल जाए तो काफ़ी ज़्यादा इंग्लिश हमारी इंप्रूव हो जाती है। जैसे कि यहाँ पर एक ही बात को हम तीन तरीके से कह रहे हैं। I have completed the task you assign to me, या हम कहेंगे I have carried out the task you passed on to me. ये सबसे आसान तरीका है। The work you gave me has been done, जो काम तुमने मुझे दिया था वो हो गया। The work you gave me has been done. वादे के मुताबिक अब तुम मुझे नया लैपटॉप दिलवाओगी, यानी इसने इससे वादा किया था कि अगर ये काम तुमने कर दिया तो मैं तुम्हें एक नया लैपटॉप दिलवाऊंगी। तो कह रही है कि as per the promise now you will get me a new laptop. As per the promise now you will get me a new laptop. वादे के मुताबिक अब तुम मुझे नया लैपटॉप दिलवाओगी। As per the promise now you will get me a new laptop. You promised, तुमने वादा किया था that when I completed this task, जब मैं काम कंप्लीट कर लूँगी you would get me a new laptop, तुम मुझे नया लैपटॉप दिलवाओगी। इसने पास्ट में वादा किया था और हम इसे बता रहे हैं कि तुमने पास्ट में ऐसा वादा किया था कि तुम करोगी। तो यहाँ पर जब पास्ट की बात चलती है हम विल का नहीं वुड का यूज़ करते हैं, इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं कि you promised that when I completed this task, तुमने वादा किया था कि जब मैं काम कर लूँगी you would get me a new laptop, तुम मुझे नया लैपटॉप दिलवाओगी। मैंने अपना वादा निभा दिया, अब तुम्हारी बारी है। कह रही है कि I have fulfilled my promise. या फुलफिल्ड की जगह वादा निभाने के लिए हम एक वर्ड का यूज़ करते हैं कीप का। हम कह सकते हैं कि I have kept my promise, I have kept my promise, यानी मैंने अपना वादा निभा लिया। या I have fulfilled my promise, मैंने अपना वादा निभा दिया। Now it's your turn, अब तुम्हारी बारी। Now it's your turn, अब तुम्हारी बारी। I have fulfilled my promise, now it's your turn, मैंने अपना वादा निभा दिया, अब तुम्हारी बारी। तुम अपने जबान से पलट नहीं सकते, यानी तुमने जो जबान दी थी, जो वादा किया था, तुम उससे पलट नहीं सकती। You can't go back on your word now, you can't go back on your word now, यानी अब तुम अपनी जबान से पलट नहीं सकती। You can't go back on your word now.
तुमने मुझे निराश कर दिया। सो फ्रेंड्स आगे देखो, यहाँ पर इसने से लड़के को कुछ काम दिया था करने को, इससे वो काम हुआ नहीं, इसे इससे उम्मीद थी कि ये कर देगा, लेकिन इससे हुआ नहीं तो निराश हो गई। तो यहाँ पर निराश होना, इसके लिए let down phrasal verb का हम यूज़ करते हैं। यहाँ पर कह रहे हैं कि you let me down, यानी तुमने मुझे निराश कर दिया। You let me down, तुमने मुझे निराश कर दिया। अगर हम किसी से कहें कि मैं तुम्हें अगली बार निराश नहीं करूँगा, तो इंग्लिश में बोलेंगे I won't let you down again, I won't let you down again, यानी मैं तुम्हें अगली बार निराश नहीं करूंगा, I won't let you down again. तो यहाँ पर कह रहे हैं कि तुमने मुझे निराश कर दिया, you let me down, तुमने मुझे निराश कर दिया। या ऐसे बोल सकते हैं कि you disappointed me, you disappointed me, तुमने मुझे डिसअपॉइंट कर दिया, यानी निराश कर दिया। तुम मेरी उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाए। जब भी किसी की उम्मीदों पर कोई खरा नहीं उतर पाता तो हम ऐसे बोल देते हैं you couldn't live up to my expectations, live up to my expectation, live up का यूज़ करेंगे यहाँ पर। You couldn't live up to my expectations, यानी जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी, उम्मीदें थी, उस पर तुम खरे नहीं उतर पाए। You couldn't live up to my expectations, तुम मेरी उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाए। तुमने सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। You let down all the hopes, you let down all the hopes, यानी तुमने सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। You let down all the hopes. तुम्हारी परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छी नहीं रही। Your performance was not good at all, your performance was not good at all, यानी तुम्हारी परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। Your performance was not good at all. ऐसे भी कह सकते हैं कि your performance was far from good. ये कहने का अलग तरीका है। यहाँ पर कह रहे हैं कि जो तुम्हारी परफॉर्मेंस थी ना वो अच्छे से तो बहुत दूर थी, यानी अच्छी तो थी नहीं। Your performance was far from good, तुम्हारी परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। सो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना। Thank you so much for watching this video friends.